क्या आप जानते हैं दुनिया में पाए जाने वाले दस तरह के खुबसूरत जीव के बारे में जो धर्ती पर धीरे धीरे विलुप्त होने के कगार पर है नमबर फर्स्ट पर आता है सेगा हीरन हीरन प्रजाति का ये सेगा एंटिलोब बेहुत सीधा साधा और क्यूट सा जीव है मंगोलिया और आसपास के कुछ देशों में पाए जाने वाला ये जीव जबरदस संकट में है और विलुप्त होने के कगार पर लगा है वही नमबर दो पर आते हैं दुरुविय भालू दरसल अंटाक्टिका के बरदस से परे बहुत ही मुश्किल माहौल में पलने वाले दुरुवे भालू देखने में भले ही काफी खतरनाक दिखते हैं लेकिन सच बात तो यह है कि वह खुद बड़े खतरे में हैं और उन्हें बचाए रखने के लिए ज्यादा दर लोग कुछ नहीं कर रहे हैं दुरुपल से बड़े खतरनाक दर में जी रहा है और दुनिया में करीब-करीब विलुपत होने के कगार पर है इसे के साथ नमबर चार पर आता है लंबी नाक वाला बंदर इसे प्रबास्किस मंकी भी कहा जाता है इंडोनेशिया के जंगलों में पाए जाने वाला ये बंदर इंसानों का असली पूर्वज लगता है लेकिन तब भी कोई इसकी परवान नहीं करता इसे कारण अब ये बं पॉपिलर भी है सिर्फ यहीं नहीं दुनिया के तमाम जू में इसकी खासी डिमांड रहती है लेकिन ये प्रजाती भ्यंकर खत्रे में है इसलिए मेरगास्कर के जंगली इलाकों को छोड़कर इसे देख पाना किसी के लिए भी आसान नहीं है इसे के साथ नंबर छे पर इ जाने जुगनू भी शामिल है तभी तो बरसात में हमारे आपके घरों में भी आस पास अब जुगनू बहुत ही कम दिखाई देते हैं नंबर सेवन पर आते हैं पाइड टैमरेन ओल्ड वर्ल्ड मंकी कैडगरी का ये बंदर तो इंसानों जैसी सूरत के कारण खासा चर्च जीव भी दर्टी से विलुप्त होने की कगार पर हैं जिसका नाम है ट्री पैंगॉलिन दरसल ये खुबसूरत जीव यूं तो अफरीका में पाया जाता है लेकिन अब वहां भी आसानी से नहीं दिखाई देता दुनिया से बहुत तेजी से गाइब हो रहे इन जानरों के प्रति लोगों में जगाना चाहते हैं इसके इलावा नमबर 9 पर आता है अंगानों का टोटो आइस में पाई जाने वाले इन खुबसूरत कच्वों को देकर सबका जी करता है कि उनके साथ खेले लेकिन सच तो यह है कि संख्या इनकी इतनी कम हो चुकी है कि इस प्रजाती के सबी शिश्वों के शिदीर पर नमबर डाल कर उनकी सुरक्षा करने का प्रयास करना पड़ता है वरना इनसान इने कहां जिंदा रहने देगा नमबर 10 पर आता है लास्ट बर नॉर्ड लीस्ट स्नब नोस्ड मंकी दरसल इनसानों के नाक और होंट वाला ये बंदर में अ अबसूरत जीव जो विलुपत हुए जा रहे हैं और हमें इसके बारे में कोई परवाही नहीं है